हरे कृष्णा फ्रेंड्स, Kiran's Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं सिंघाड़े के आटे का स्पेशल नाश्ता, जो आप व्रत में भी खा सकते हो और बिना व्रत के भी खा सकते हो। इसको हम दो तरीके से बनाएंगे, एक हम नमकीन बनाएंगे और एक हम मीठा बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि हाँ, हमने सिंघाड़े के आटे के पकौड़े बनाए हैं जो बहुत ही आसानी से बन जाता है, और यहाँ हमने सिंघाड़े के आटे का हलवा बनाया है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। इसमें हम एक से दो चम्मच घी डालेंगे और सबसे पहले हम सिंघाड़े के आटे का हलवा बनाएंगे। हमने यहाँ पे एक कप सिंघाड़े का आटा ले लिया है और इसको डाल के हम इसमें अच्छी तरह से भूनेंगे और हमको जब ज़रूरत पड़ेगी तो हम बीच में इसमें घी और ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसको हम अच्छे से भून रहे हैं। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम लो किया है और हम इसको भूनते रहेंगे। थोड़ी देर बाद, कम से कम पाँच मिनट बाद इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच घी और ऐड करेंगे। इसे हम धीरे धीरे करके ऐसे भूनते रहेंगे जब तक इसका कलर ब्राउन ना हो जाए। और इसमें हमने घी एक चम्मच ऐड कर दिया है और इसको हम चलाते रहेंगे, मिलाते हुए इसको हम भूनेंगे। इसे हम पाँच से सात मिनट तक भूनेंगे लो मीडियम फ्लेम पे और इसको हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि नीचे से पकड़े नहीं और इसका कच्चापन निकलने तक हम इसको अच्छी तरह से इसको ब्राउन कलर तक भूनेंगे। जितना अच्छा ये भुनेगा उतना ही टेस्टी हमारा हलवा बनेगा। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि बिल्कुल जल्दबाजी ना करिएगा। इस स्टेज पे हम ग्रेट करके थोड़ा सा नारियल इसमें डालेंगे। इसके बाद इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ एक कप चीनी ले लिया है। अच्छी तरह से इसको मिलाएंगे ताकि नीचे से पकड़े नहीं। गैस की फ्लेम हमारी मीडियम ही रहेगी। और इसमें हम एक से डेढ़ कप पानी डालेंगे। पानी की क्वांटिटी हमें अच्छी रखनी होती है। बहुत अच्छे से इसको मिलाना होता है इस समय पे, क्योंकि अगर हम लापरवाही करेंगे तो ये फिर हलवा सही से बनेगा नहीं, इसमें लम्स पड़ जाते हैं। तो यहाँ हमने डेढ़ कप पानी डाला है। गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और इसको हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े और ये अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा है और हम इसे ऐसे चलाते रहेंगे। अब देख सकते हैं हलवा हमारा धीरे धीरे गाढ़ा हो गया है। सिंघाड़े के आटे का हलवा बन के तैयार हो गया है। इसको हम एक प्लेट में निकाल देंगे। इस प्लेट को हमने पहले से ग्रीस कर दिया था घी से। इसको स्पैचुला से हम ऐसे ऐसे फैला देंगे और एक कटोरी ले लेंगे, उस पर थोड़ा सा घी लगा के और इस कटोरी से हम अच्छे से इसको फैलाएंगे ताकि बिल्कुल एक सार हो जाए और ठंडा होने पे इसको हम कट करेंगे। तो चलिए अब हम अपना पकौड़ा भी बना लेते हैं सिंघाड़े के आटे का।
पकौड़े बनाने के लिए हम यहाँ पे एक कप सिंघाड़े का आटा ले लेंगे और एक बाउल में इसको डाल लेंगे। हमने यहाँ पे दो आलू लिए थे, उनको कुछ गोल शेप में काट लिया है और कुछ लंबी स्लाइस में काट लिया है। तो हम इसी से पकौड़े बनाएंगे और तब तक हम अपना पहले घोल तैयार कर लेते हैं। इसमें हम आधा इंच अदरक का टुकड़ा को ग्रेट कर लिए हैं और उसको ग्रेट करके उसमें डाल देंगे। इसके बाद उसमें दो हरी मिर्च काट के डाल देंगे और यहाँ पे हमने काली मिर्च और जीरा को दरदरा कूट लिया है, इसको मिक्स कर देंगे और सेंधा नमक मिला देंगे। अगर आप नमक नहीं खाते हैं व्रत में तो स्किप कर दीजिए। और इसको मिक्स करेंगे और इसके बाद हम थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हम गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और घोल हम अच्छे से तैयार करेंगे इसको। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ हमने थोड़ा थोड़ा पानी डाला है और इसको अच्छे से चम्मच से मिलाते हुए इसका हम घोल बना लेंगे। तो इसमें आधा कप पानी लग गया है। सिंघाड़े के आटे का घोल बनकर तैयार हो गया है। तो आप देख सकते हैं कि हमको इतनी ही कंसिस्टेंसी रखनी है और इतना गाढ़ा रहे ताकि आलू हमारे जो हमने काट के रखे हैं स्लाइस में उसमें आराम से वो लिपट सके। तो तेल हमारा गर्म हो गया है, हम इसको चेक कर लेते हैं और इसके बाद हम इसमें पकौड़े तलेंगे। तो तेल गर्म हो गया है, गैस की फ्लेम मीडियम रहेगी और ये बैटर है हमारा और इसमें हम डाल डाल के इसको मिक्स करेंगे और पकौड़े अपना तलने के लिए डालेंगे। तो हम एक चम्मच से उसमें लपेट के डाल रहे हैं, इसको एक एक करके हम पलटते जाएंगे दोनों साइड से, ब्राउन कलर आने तक इसको हम सेकेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम लो रहेगी ताकि हमारे आलू अच्छे से पक सके। और इसी तरह से हम घोल में तीन से चार स्लाइस डालेंगे, डीप करेंगे अच्छे से और उसको कढ़ाई में डाल के तल लेंगे। तो हम चार से पाँच यहाँ पे डाल दिए हैं और उनको धीरे धीरे दोनों तरफ से उलट पलट के अच्छी तरह से सेक लेंगे। इसके पकौड़े बहुत क्रंची होते हैं और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। तो आप व्रत में खाइए और बिना व्रत के खाइए, बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका कलर ब्राउन होने लगा है। तो इसको हम थोड़ा सा और ब्राउन करेंगे, तो इसके बाद निकालेंगे, जिससे खाने में बहुत ही टेस्टी और कुरकुरा हो जाता है। तो अब इसका कलर देखिए डार्क हो गया है और हम इसे बाहर निकाल लेंगे। तो थोड़ा सा हम कढ़ाई पे इसको होल्ड कर देंगे ऐसे पौनिये से, ताकि एक्स्ट्रा तेल कढ़ाई के अंदर चला जाए। उसके बाद हम इस पर निकाल लेंगे। तो इसके बाद हम दूसरे बैच के पकौड़े तल लेंगे और इसी तरह से हम अपने सारे पकौड़े तल के तैयार कर लेंगे।
तो ये जो लंबी वाली स्लाइस के थे, अब हम इनको तल लेंगे। इनको भी हम करके एक एक करके ऐसे डाल देंगे। और इनको तलने में कम से कम पाँच से सात मिनट का टाइम लग जाता है, क्योंकि गैस की फ्लेम मीडियम लो रहती है और आराम से आलू पक जाए, इस वजह से इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो अब ये भी देखिए तल चुके हैं, इनको भी हम एक साइड से तल लिए हैं और दूसरे साइड इनको पलट देंगे। तो आप एक साथ इस तरह से बना सकते हैं। तो इस तरह से हम अपने सारे पकौड़े तल लेंगे और इनको दोनों तरफ से ब्राउन कलर आने तक तलेंगे, ताकि आलू भी अच्छे से पक जाए और टेस्ट भी खाने में अच्छा लगे। तो आप देख सकते हैं कितने क्रंची बने हैं और अच्छे बने। अभी हम आपको दिखाते हैं इनको। तो अब हमारे ब्राउन हो चुका है, इनको भी हम इस तरह से करके निकाल लेंगे और इसमें हम दो हरी मिर्च डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसके साथ आप खा सकते हैं, इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। तो हमारे पकौड़े और हलवा बन के रेडी हो गए हैं। अब हम इसको मनचाहे शेप में इसको काट लेंगे। आप चाहे जैसे मन हो ऐसे काट लीजिए। हम इसको स्क्वायर शेप में काटेंगे। तो आप देख सकते हैं कि सिंघाड़े के आटे का हलवा और पकौड़ा कितनी आसानी से और कितना झटपट बन जाता है। इसको हम ऐसे काट लेंगे, ये बहुत ही अच्छा बनता है। तो आप बताइए कि आपको हलवे की रेसिपी अच्छी लगी या पकौड़े की रेसिपी अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले।